आदि भक्तजनों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। सावन मास प्रारंभ होने वाला है और सावन मास में शिव जी की पूजा का बड़ा ही महत्व होता है। ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव को यह मास अति प्रिय है, लेकिन जितना सोमवार का महत्व इस मास में होता है उतना ही महत्व मंगलवार का भी होता है। यह पूरा महीना भगवान भोलेनाथ को अति प्रिय है, जिस कारण श्रावण मास के सोमवार में भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए व्रत रखा जाता है। उसी प्रकार श्रावण मास के मंगलवार के दिन माता गौरी के व्रत का भी विधान है। पौराणिक कथाओं की अगर बात करें तो उसके अनुसार एक शहर में धर्मपाल नाम का एक व्यापारी रहता था, जिसकी पत्नी बहुत ही खूबसूरत थी और उसके पास धन संपत्ति की भी कोई कमी नहीं थी, लेकिन संतान न होने के कारण दोनों बहुत ही दुखी रहा करते थे। कुछ समय के बाद ईश्वर की कृपा से उनको एक पुत्र की प्राप्ति हुई, परंतु वह अल्पायु था और उसे श्राप मिला था कि 16 वर्ष की आयु में सर्प के काटने से उसकी मृत्यु हो जाएगी। संजोग से उसकी शादी 16 वर्ष की आयु पूर्ण होने से पहले ही हो गई। जिस कन्या से उसका विवाह हुआ था उस कन्या की माता मंगला गौरी का व्रत किया करती थी। माँ गौरी के व्रत की महिमा के प्रभाव के चलते उस महिला को कन्या को आशीर्वाद प्राप्त था कि कभी भी विधवा नहीं हो सकती। कहा जाता है कि अपनी माता के इसी व्रत के प्रताप से धर्मपाल की बहू को भी अखंड सौभाग्य की प्राप्ति हुई और उसे पति को 100 वर्ष की लंबी आयु प्राप्त हुई। तभी से मंगला गौरी व्रत की शुरुआत मानी जाती है। धार्मिक मान्यता है कि इस व्रत को करने से महिलाओं को अखंड सौभाग्य की प्राप्ति तो होती ही है, साथ ही दाम्पत्य जीवन में सदैव प्रेम भी बना रहता है। जय भोलेनाथ महादेव।